हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं sadhana Pandey margdarshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, इस वीडियो में आप जानेंगे कार्तिक मास में तुलसी पूजा की विशेष विधि क्या है, कौन सा पाठ करना चाहिए जिससे आपको सर्व सुख की प्राप्ति हो। शास्त्र में तो कार्तिक महीने की महिमा इतनी अधिक बताई गई है कि इस महीने में यदि आप कोई व्रत शुरू करते हैं तो उसका पुण्य फल निश्चित रूप से आपको प्राप्त होता है। यदि इस महीने में आप थोड़ा भी जप तप पुण्य करते हैं तो वो सौ गुना बढ़कर आपको प्राप्त होता है। तो कार्तिक महीने की विशेषता तो बहुत अधिक है, यदि वर्णन करने मनुष्य बैठे तो वर्णन करने में असक्षम हो जाएगा। तो कार्तिक महीने को नारायण ने स्वयं अपने समान प्रिय बताया है, यानी कि जितना कार्तिक महीना उन नारायण की आत्मा के समान उन्हें प्रिय है। तो अब आप समझ सकते हैं। और इस महीने में सबसे अधिक पुण्यदायी है स्नान करना कार्तिक महीने में और Tulsi Pujan करना। इस वीडियो में आप जानेंगे कि तुलसी पूजा की जो सही विधि कार्तिक महीने में की जाती है वो क्या है, शाम के समय क्या करना है, किस प्रकार पूजा करना है। दूसरी चीज़ कि मासिक धर्म के अंतर्गत आपको क्या करना है, जो आपने स्नान का नियम लिया हुआ है उसका क्या करना है, आपको स्नान करना है या फिर उतने दिन छोड़कर स्नान करना है। यदि किसी यात्रा में है आप तो उस दौरान आप कैसे करके अपने नियम को पूर्ण कर सके, यही सब जानकारियाँ जो है इस वीडियो में प्राप्त करेंगे। इस महीने में कौन सा पाठ करना दिव्य चमत्कारी होता है, तो ये जानकारी भी आपको इस वीडियो से प्राप्त होगी। दोस्तों, एक चीज़ आपको बता दूं कि कार्तिक महीना कोई साधारण महीना नहीं है। जैसे भगवान शिव जी का सावन माह है, जो इसमें जितने भी शिव भक्त होते हैं उनका उत्साह जो है महादेव के प्रति अपना अनन्य होता है। और जो भी शिव जी से जुड़े हुए व्रत होते हैं वो सावन में शुरू करना बहुत श्रेष्ठ फलदायी होता है। वैसे ही यदि आप कोई व्रत नारायण के लिए शुरू करना चाहते हैं तो कार्तिक महीने से प्रिय उन्हें कोई और महीना नहीं है। और गीता में भी लिखा गया है कि अगहन, कार्तिक इत्यादि नारायण के सबसे प्रिय मास कहे जाते हैं। तो इस मास में आपको स्नान करना है। स्नान की विधि मैं पहले वीडियो में आपको बता चुकी हूँ कि स्नान की विधि क्या है, तो सारी विधियाँ आप जान चुके हैं। जो चीज़ आपके कुछ प्रश्न थे वो है और कुछ ज़रूरी जो जानकारियाँ थी वो आप तक पहुँचाने की पूरी कोशिश कर की हूँ। दोस्तों, सबसे पहली बात तो यह है कि जब आप स्नान करके उठें, यानी कि जब आपका स्नान पूर्ण हो जाए, उस समय ध्यान रखें कि जब आप स्नान करके उठें या फिर स्नान करते समय भी आपको मंत्र जप लगातार कर, करते रहना है। यदि कोई मंत्र नहीं आता है तो मुख में ही राम राम का उच्चारण करें, क्योंकि कहा गया है कि कलयुग केवल नाम आधारा, सुमिरी सुमिरी नर उतरही पारा। तो मतलब राम नाम के जप की महिमा भी अपनी अलग है और कोई भी जो भी आपके इष्ट देव हैं उनका स्मरण आप कर सकते हैं, उनके नाम का जप आप कर सकते हैं। क्योंकि कहा गया है कि यदि आप गंगा जल डाल करके और किसी भी मंत्र का जप करते हुए या फिर किसी भी देवता के जो नाम है उनका स्मरण करते हुए, उच्चारण करते हुए आप स्नान करते हैं तो आपको तीर्थ स्नान का फल प्राप्त होता है। तो आप सभी जानते हैं कि संभव नहीं है कि हर कोई जो है कि जा कर के तीर्थ में या फिर जो पवित्र नदी है, तालाब है, उसमें स्नान कर सके। तो एक बहुत अच्छी बात है कि गंगा जल हम घर पे बाल्टी में डाल करके और भगवान का नाम स्मरण करते हुए स्नान करें। तो सोचिए, ब्रह्म मुहूर्त वैसे ही दिव्य शक्तियों का जो स्रोत कहा जाता है और ब्रह्म मुहूर्त में यदि आप इस प्रकार करके स्नान करते हैं तो आपका स्नान तो वैसे ही पूर्ण होता है, आप वैसे ही नारायण के प्रिय बन जाते हैं। जब आप स्नान वगैरह कर लें तो, तो वैसे तो मैं बता चुकी हूँ आपको ये बात कि सबसे पहले जो है सूर्य नारायण को जल देना चाहिए। अर्थ ये नहीं है कि सूर्य नारायण का उदय कब हो रहा है, आप जो भोर होता है, भोर कहें या फिर सुबह कहें, ब्रह्म मुहूर्त में, उस समय आप न सूर्यदेव को जल दिए देते हैं तो वो ग्रहण भी करते हैं। बिल्कुल मन में ये संशय तो पालिए भी मत कि सूर्य नारायण दिखाई नहीं दे रहे हैं तो आपके द्वारा दिया गया जल निष्फल होता है, ऐसा न करें। बल्कि निष्फल तब होता है जब आप उनको बिना जल अर्पित किए कोई अन्य पूजा पाठ शुरू करते हैं। तो अब आप समझ गए कि आपको सबसे पहले सूर्य नारायण को जल देना है, उसके बाद तुलसी माँ की विशेष पूजा करनी। विशेष क्या होता है दोस्तों, वैसे तो प्रतिदिन में आप जैसे भी करते हो पूजा, लेकिन होना यही चाहिए कार्तिक महीने में कि आप एक लोटा जल ले लें। जल में गंगा जल आपको पहले ही मिला लेना है और मिला करके आप जो है तुलसी माँ का गमले में जो है उनको जल चढ़ाएं। अब जल चढ़ाते हुए यदि आप तुलसी माँ के मंत्र बोलें तो अति उत्तम, लेकिन आप यदि नारायण का मंत्र बोलते हैं तो ये सर्वोत्तम, इससे उचित कोई काम ही नहीं होगा, ना ही इससे कोई पुण्यदायी काम होगा। तो नारायण का सभी जानते हैं, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ऐसा बोलते हुए आप तुलसी माँ को जल अर्पित करें। जब आप नारायण का नाम लेकर तुलसी माँ को जल अर्पित करते हैं तो आप समझिए कि विशेष पुण्य के भागी बन जाते हैं। ये कीजिए। और दूसरी चीज़ जो बताने जा रही हूँ उस पर थोड़ा गौर कीजिए। इस महीने में यदि आप केसर का तिलक कर सके तो अति उत्तम, और यदि आप केसर का तिलक नहीं कर सकते तो अष्टगंध या पीला चंदन, उससे तुलसी माँ को तिलक जरूर करें। और जब आप तुलसी माँ को तिलक करें तो हाथ में लगा हुआ चंदन जो है आप अपने ललाट पे जरूर लगाएं। इससे माता की विशेष कृपा होती है और इस चंदन से आपका भाग्योदय होता है। रास्ते में आने वाली जो कठिनाइयाँ परेशानियाँ हैं वो दूर होती हैं। तो चंदन जो है आप तुलसी माँ को लगाने के बाद अपने माथे पे ज़रूर लगाएं। ये काम आप करें। उनको भोग अर्पित करें। भोग में आपका चाहे कोई फल हुआ, किशमिश हुआ, कोई भी चीज़ जो आपके घर में है आप वो भोग माता को लगा सकते हैं। लगाने के बाद एक दीपक जरूर जलाएं। देखिए इस महीने में दोनों समय दीपक जलाने का विधान है। सुबह के समय जबकि अंधेरा रहता है तभी हम पूजा करते हैं ब्रह्म मुहूर्त में, तो उस समय जो है आप एक दीपक जला लें। वैसे घी का दीपक जलाएं तो श्रेष्ठ है, लेकिन घी नहीं है तो सरसों तेल छोड़ करके आप तिल तेल का भी जला सकते हैं। तो सरसों तेल का बिल्कुल न जलाएं, तिल के तेल का दीपक जो है आप सुबह भी जलाएं और शाम को भी जलाएं। तो ये काम आप कर लें। उसके बाद बारी आती है कि अब आपको कोई पाठ यदि करना है तो आप तुलसी माता के नामों का उच्चारण कर सकते हैं, नारायण के नाम का उच्चारण कर सकते हैं, ललिता सहस्त्र नाम का पाठ कर सकते हैं, विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कर सकते हैं। वैसे स्कंद पुराण में जो है विशेष वर्णन है ललिता सहस्त्र नाम और विष्णु सहस्त्र नाम का इस महीने में पाठ करने से उत्तम फल की प्राप्ति होती है। तो यदि आप चाहते हैं कि आपकी कोई कामना है जो शेष है और आप बहुत परेशान हैं, तो इस माह में जो कहें दोनों हाथों से आपको पुण्य बटोरने का मौका मिल रहा है, तो आप ये ज़रूर करें। और दो पाठ जो मैं बताई हूँ उसमें से एक पाठ आपको अवश्य करना चाहिए, चाहे ललिता सहस्त्र नाम का पाठ करें चाहे विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें, ये दोनों पाठ काफ़ी पुण्यदायी हैं। और ये पाठ आपको करने के आ, करने से पूर्व ही जो है Tulsi Pujan पूर्ण कर लेना है। तो मैंने बताया दीपक जला दीजिए आप, उसके बाद एक, पाँच, सात, ग्यारह इस तरह की परिक्रमा करें। तुलसी माता को ऐसे स्थान पे पहले ही रख लें जहाँ से आराम से आप उनकी चारों तरफ घूमकर परिक्रमा कर लें। किसी विधि से आप उनकी परिक्रमा चारों तरफ घूम के नहीं कर पा रहे हैं तो मैं विधि जैसे पीपल वृक्ष के पास बताई हूँ आपको कि एक स्थान पे खड़े होकर आप परिक्रमा करें, वैसे ही आप एक स्थान पे खड़े होकर तुलसी की परिक्रमा कर सकते हैं। वैसे चारों तरफ घूमकर जब प्रदक्षिणा की जाती है तो उसका अलग विशेष फल होता है। तो आप देख लें कि आप कैसे कर सकते हैं, बस करना आवश्यक है। अब उसके बाद बारी आती है तुलसी माता के आरती की। आरती ज़रूर करें दोस्तों, आरती आपकी पूजा में पूर्णता लाती है, पूजा में जो भूल चूक गलतियां हो जाती है उसे पूर्ण करती है। तो आरती ज़रूर करें और आरती करने के बाद जो है माँ से को प्रणाम करें। जो भी आपकी कामना है वो प्रतिदिन तुलसी माता से बोलें। देखिए वैसे अगर वैज्ञानिक दृष्टिकोण से आप देखते हैं तो माना गया है कि पेड़ पौधों में जीव होता है, वो सजीव होते हैं। और यदि हमारे शास्त्रों की बात माने तो शास्त्र कहते हैं कि जीव के साथ साथ कुछ वृक्ष ऐसे हैं जो कि देव वृक्ष की संज्ञा में आते हैं। तो वनस्पति पूजन का हमारे शास्त्रों में बहुत महत्व है। वनस्पति पूजन यानी कि पेड़ पौधों का पूजन, उनका बहुत महत्व है। और जब आप इनसे कोई प्रार्थना करते हैं, विशेषकर तुलसी, पीपल, आंवला और बेल वृक्ष, इनसे जब आप कोई प्रार्थना करते हैं तो शास्त्र बताता है कि ये सुनते हैं, ये शीघ्र आपकी कामनाओं की पूर्ति कराते हैं। तो आप जो है इनसे तुलसी माता से अपनी प्रार्थना कहें, ये नारायण के द्वारा आपकी शीघ्र कामना पूर्ण कराती हैं। इसलिए प्रतिदिन बोलिए जो आपकी इच्छा है, जो आप चाहते हैं। पूजन करने के बाद हाथ जोड़ करके माता से प्रार्थना करें, हे तुलसी माँ, मैं इस कामना के लिए जो है बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। ये मत बोलिए कि मैं इस कामना के लिए आपका पूजन कर रही हूँ। आप पूजा जो है निष्काम ही रखिए, आप किसी कामना के लिए मत कोई पूजन कीजिए। आप जो है निष्काम पूजा रखिए, बस माता से प्रार्थना कीजिए कि मैं ये परेशान हूँ इस काम के लिए, मेरा काम हो जाए माँ, ऐसी कृपा करो। इस प्रकार से प्रार्थना प्रतिदिन करें, डेली करें, इस बात का ध्यान रखें।
अब बारी आती है कि शाम को आपको क्या करना होगा। तो देखिए, शाम को जल बिल्कुल न चढ़ाएं। जल चढ़ाने की बात तो सोचिएगा भी मत शाम को। दूसरी चीज़ कि शाम को आपको पत्ती वगैरह भी नहीं तोड़नी है। हाँ, एक चीज़ और आपका प्रश्न आया था कि जब हम पत्ती तोड़ेंगे नहीं तो इस महीने में विष्णु जी को चढ़ाएंगे कैसे? जी, ये बिल्कुल सटीक और सही सवाल है, ध्यान दीजिएगा आप सभी लोग, क्योंकि हमारे शास्त्र में कहा गया है, विशेषकर स्कंद पुराण में, कि जितना आप स्वर्ण चढ़ाने से नारायण की कृपा आपके ऊपर नहीं होती, उतनी मात्र तुलसी दल मंजरी के साथ चढ़ाने से उनकी प्रसन्नता हासिल होती है, आपको मिलती है। तो ऐसे में जब हम तुलसी माँ को स्पर्श नहीं कर सकते, तोड़ नहीं सकते, तो नारायण को कैसे चढ़ाएं? तो देखिए, तुलसी माँ की पूजा के लिए आप एक अलग तुलसी लगाइए और नारायण के लिए एक अलग तुलसी लगाइए, जिसको आप जो है प्रतिदिन तोड़ करके भगवान विष्णु की पूजा आराधना कर, कर सकें। उसमें भी विशेष दिन होते हैं, जैसे कि एकादशी, द्वादशी और अमावस्या, इस तरह की तिथियों में, और प्रतिदिन जो है रविवार कहा जाए तो ऐसी तिथियों में तुलसी का आप जो है स्पर्श भी ना करें, उनको तोड़े नहीं, उनमें जल ना चढ़ाएं। तो इस बात का ध्यान रखिए और इस तरह से करके जो है आप नारायण को चढ़ाइए। लेकिन कहा गया है हमारे शास्त्रों में कि कार्तिक मास में जिस तुलसी की हम पूजा करते हैं, दीपक जलाते हैं, उनका जो पत्तियों को तोड़ना उतारना ये बिल्कुल गलत है। तो ऐसा न करें, घर में दो तुलसी जो है रोपण करें। अगली चीज़ बता दूं कि आपको शाम को क्या पूजा करना है। देखिए, शाम को आप सिर्फ दीपक जलाएं और माँ की आरती करें, यही पूजा होती है। और या आरती नहीं कर सकते आप, जो है कामकाजी है या घर में व्यस्तता है किसी कारण से, तो आवश्यक नहीं है कि आप जो है शाम को आरती करें। सिर्फ एक गाय के घी का दीपक जला दें या फिर तिल के तेल का दीपक जलाकर प्रणाम कर लें, हो गया आपका। अब बारी आती है कि जब आप मासिक धर्म के अंतर्गत हैं तो ऐसे में क्या करें, आप पूजन कैसे करें, स्नान करें या नहीं करें। प्रायः क्या होता है आपके मन में कि जब हम मासिक धर्म के अंतर्गत हैं, हमें पूजा पाठ नहीं करना है, तो फिर हम स्नान जो है उस समय पे नहीं करेंगे। दोस्तों, स्नान एक कार्तिक मास का नियम होता है और जब आपने किसी नियम को प्रारंभ किया है तो वो आपको उसी भांति पालन करना होता है। तो जिस टाइम पे आप प्रतिदिन स्नान करते हैं उन दिनों में भी आप उसी समय पे स्नान करेंगे। हाथ जोड़ करके जो है तुलसी से दूर खड़े हो जाएं और उनका प्रणाम कर लें। आंखें बंद करके जो है आप अपने देवता का स्मरण कर लें और नारायण का स्मरण करें, माँ लक्ष्मी का स्मरण करें, आकाश की तरफ देख करके सूर्य नारायण को प्रणाम करें। उसके बाद जो है आप जो भी पाठ करते हैं आप उसको सुन सकते हैं, या फिर यदि उन दिनों आप पाठ नहीं करते हैं किसी कारण से तो कोई समस्या नहीं, बिल्कुल भी कोई समस्या नहीं, मन में संशय मत लाइएगा। आपको स्नान का नियम पूर्ण करना है, फिर भगवान को प्रणाम करना है, यही विधि है एकदम सही और सटीक। दूसरी चीज़ बता दूं दोस्तों कि यदि कहीं यात्रा के दौरान है तो यात्रा मतलब हमारे शास्त्र कहते हैं कि कुछ चीज़ों से आपका नियम भंग नहीं होता है, जैसे कि व्रत है या कोई पूजा है तो उसमें औषधि लेने से आपका व्रत भंग नहीं होता है, या फिर दूध लेने से आपका व्रत भंग नहीं होता है। निर्जला व्रत की बात मैं नहीं कर रही हूँ, या फिर गुरु की वाणी से आप यदि किसी व्रत को तोड़ते हैं तो वो आपका व्रत भंग नहीं माना जाता है। यात्रा के दौरान यदि आप कुछ भोजन या औषधि ग्रहण करते हैं तो उससे भी आपका व्रत या कोई नियम भंग नहीं होता है। तो आप यात्रा के दौरान जो है इन नियमों का पालन नहीं कर पाएंगे तो इसमें कोई समस्या नहीं है। और ये मत सोचिए कि आपका व्रत जो है वो भंग होगा, आपका नियम भंग नहीं होता है इससे। ये ऐसा उपाय जो है ज़रूर करें। दूसरी चीज़ बता दूं दोस्तों कि तुलसी पूजा के बाद जो है हमारे शास्त्र कहते हैं कि पीपल की पूजा आप करें, आंवले की पूजा करें और केले की पूजा इस महीने में विशेषकर की जाती है क्योंकि केला जो है नारायण का स्वरूप माना जाता है। तो ये काम आप कर लें। और एक चीज़ और बता दूं आपको कि प्रतिदिन जो है माँ लक्ष्मी का स्मरण करते रहें। यदि आपके जीवन में माँ लक्ष्मी की कमी है और आप चाहते हैं कि माँ लक्ष्मी धन ऐश्वर्य से आपका घर भरे, तो ऐसी मान्यता है कि कार्तिक महीने में यदि आपने नारायण को प्रसन्न कर लिया आपने स्नान दान पूजा पाठ के द्वारा, तो माँ लक्ष्मी तो बिना बुलाए आपके घर आती हैं। माँ लक्ष्मी का जो है कि ये कथन है, हमारे शास्त्रों में बताया गया है कि जिनके ऊपर नारायण की कृपा रहती है माँ लक्ष्मी उसके यहाँ स्वयं आती हैं, क्योंकि जहाँ नारायण होते हैं वही माँ लक्ष्मी होती है। तो आप पूरा एकदम अपनी जो कहे अंदर की आत्मा है, मन है, पूरे मन से आप जो है जुड़ जाइए और कार्तिक स्नान करें। दान की बात कहूँ तो जो आपकी व्यवस्था है, जिस जितना आप कर सकते हैं, यदि प्रतिदिन नहीं निकाल सकते तो कोई कोई भी समस्या नहीं है। आप ये मत सोचिए कि आपको प्रतिदिन कोई दान निकालना है। जब आपका कार्तिक स्नान का जो है महीना पूर्ण होगा उस दिन आप जो है एक दो चार ब्राह्मण जितना आपका सामर्थ्य है उस दिन भी निकाल सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि प्रतिदिन आप दान निकालें। इसका नियम यही है कि जब आपका महीना पूर्ण होता है तो पूर्णिमा के दिन, कार्तिक महीने की पूर्णिमा के दिन जो है कुछ न कुछ दान निकाला जाता है। तो ऐसा आप कर दीजिएगा, प्रतिदिन दान नहीं निकाल पाते हैं कोई भी समस्या नहीं है। तो दोस्तों ये कार्तिक महीने के नियम थे, Tulsi Puja ki vidhi थी और उम्मीद करती हूँ जानकारी आपको पसंद आएगी। यदि वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो लाइक ज़रूर कीजिए और मेरे साथ जुड़िए, margdarshan परिवार का हिस्सा बनिए। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। उम्मीद करती हूँ जानकारी आपको पसंद आएगी। धन्यवाद।